Uttarakhand की बेटी की बेरहमी से हत्या कर दी गई और इस वक्त पूरा Uttarakhand, पूरा पहाड़ और ना सिर्फ Uttarakhand बल्कि पूरा देश ही उसके लिए इंसाफ मांग रहा है। इस वक्त हमारी मौजूदगी है श्रीनगर Uttarakhand में और यहाँ कुछ दूरी पर ही मौसरी में उसका शव रखा हुआ है, लेकिन परिवार की मांग है कि अंतिम विदाई हम अपनी बेटी को तब देंगे जब फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ जाएगी। फिलहाल परिवार से मिलने लगातार लोग पहुंच रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं राजेंद्र सिंह भंडारी जी, जो कि एमएलए हैं बद्रीनाथ के, उनसे सीधे बातचीत करते हैं। सर, आप भी परिवार से मिले, परिवार से आपने बातचीत की होगी, क्या कुछ कहना है परिवार का?
देखिए, Uttarakhand में पहली बार ऐसे जघन्य अपराध हुआ है और वो पहाड़ की बेटी है, Uttarakhand की बेटी है। जिस तरह से रसूखदार लोगों ने अपने रसूख का प्रभाव दिखाते हुए और जोर जबरदस्ती की, उत्पीड़न किया, मार करके जो है नदी में डाल दिया, हम समझते हैं कि इनके खिलाफ फ़ास्ट ट्रैक कोर्ट पे सुनवाई हो और जल्द से जल्दी इनको फांसी की सज़ा होनी चाहिए। और जो इनके पिताश्री हैं वो भी मिनिस्टर के ओहदे पर रहे हैं, वो जांच को प्रभावित कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी रसूखदार आदमियों में से हैं, व्यक्तियों में से हैं, इसलिए उन, उनको भी उनकी भी गिरफ्तारी होनी चाहिए। जब तक मामला चल रहा है तब तक उनकी भी गिरफ्तारी होनी चाहिए। और कल देखा मैंने कि जो रिजॉर्ट है उसमें आनन फानन में रात को बुलडोजर चला दिया गया है, सारे साक्ष्य नष्ट कर दिए गए हैं। भाई पहले साक्ष्यों को इकट्ठा करते, पहले साक्ष्य इकट्ठा होते तब जा करके बुलडोजर लगता। ये बुलडोजर लगाने की इतनी आनन फानन में क्या आफत पड़ी हुई थी? इसलिए पड़ी हुई थी कि साक्ष्यों को तबाह करना था, इसलिए मामले को दबाने की कोशिश की जा रही है। परंतु ये मामला दबेगा नहीं। Uttarakhand के हजारों हजार लाखों लोग सड़कों पर उतर चुके हैं और इंसाफ की मांग मांग कर रहे हैं और हर व्यक्ति इनकी फांसी की मांग कर रहा है।
फांसी की मांग दोषियों के लिए कर रहे हैं Uttarakhand का हर शख्स, आप कह रहे हैं सड़क पर उतर चुका है, क्या कुछ सरकार से कहना चाहेंगे? क्योंकि इस वक्त सत्ता में तो आपके विपक्ष है आप लोग, लेकिन सत्ता में तो कोई और लोग हैं, उनसे क्या कुछ मांग या क्या कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, पहले तो पहले तो पहले तो पहले तो सरकार की संवेदनशीलता यहाँ से दिखाई देती है कि चार चार पाँच पाँच छः छः एमएलए हैं, एक भी यहाँ नहीं पहुँचे हैं, न सांसद पहुँचे हैं। और बड़ी बात यह है कि संवेदना व्यक्त करने तक नहीं पहुँच पाए हैं, तो ये तो इनकी संवेदनशीलता है बड़ी। जहाँ तक हमारी मांग, हम तो ये भी चाहते हैं कि फांसियों के खिलाफ कार्रवाई तो हो, परंतु उनके परिवार को कुछ आर्थिक सहायता भी मिलनी चाहिए, उनके परिवार में एक बेटे को नौकरी मिलनी चाहिए ताकि उनका कुछ ना कुछ जो है उसमें जो है संवेदना व्यक्त हो। परंतु सरकार क्या करना चाहती है, मुझे मुझे ये लगता है कि सारे लोग चाहते हैं आनन फानन में बॉडी का अंतिम संस्कार कर दिया जाए, इतिश्री कर दिया जाए। ऐसा होने नहीं देंगे। जब तक पीएम की पोस्टमार्टम की संपूर्ण रिपोर्ट नहीं आती तब तक मुझे नहीं लगता कि इनका अंतिम संस्कार हो पाएगा।
सर, लेकिन पिता ने कहा उस बच्ची के कि खुद सीएम ने उनसे बातचीत की है और आश्वासन दिया है कि न्याय होगा, तो न्याय होगा ये बात तो सरकार की तरफ से खास तौर से सीएम ने कह दी है पिता से, क्या कहेंगे?
देखिए, न्याय सीएम साहब ने नहीं करना, न्याय तो कोर्ट ने करना है। अब मामला कोर्ट का हो गया है और अब किसी के हाथ में नहीं सिवाय कोर्ट के, न्यायालय में ही इसको न्याय मिलना है। इसलिए जनता की मांग है कि न्यायालय में जितनी जल्दी हो सकता है फ़ास्ट ट्रैक कोर्ट पर इसकी सुनवाई हो और इसको फांसी की सजा मिले।